Hello students, welcome to all. प्यारे बच्चों, आप सभी लोगों का मैं DVSIR बहुत बहुत स्वागत करता हूं SNIPER DEFENCE ACADEMY की YOUTUBE क्लास। बच्चों, SNIPER DEFENCE ACADEMY ने एक काम बहुत अच्छा किया है। वो काम अच्छा ये किया है कि ऑनलाइन एजुकेशन को प्रोवाइड करना शुरू कर। देखिए बच्चों, ऑफलाइन की अगर हम बात करें तो ऑफलाइन का तो कोई ऑप्शन ही नहीं होता, लेकिन आज अगर बच्चा कोई बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर रह रहा है या वो ऑफलाइन की फ़ीस पे नहीं कर पा रहा है, तो उसकी इस प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए SNIPER DEFENCE ACADEMY ने अपने ऑनलाइन COURSES लॉन्च करे हैं। और वो जो कोर्स हैं वो कोर्स आपको मिल सकते हैं हमारी एप्लीकेशन पर। तो अब अगर मैं बात करूं, जैसे ये कहा जाता है कि अब राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, राजा वही बनेगा जो हकदार होगा। यानी अगर आप में कुछ कर गुजरने की इच्छा है, कुछ कर गुजरने का दम है, कुछ करना चाहते हैं, अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं, तो अब आपके सपनों को साकार करने में आपकी मदद करेगी SNIPER DEFENCE ACADEMY। क्योंकि SNIPER DEFENCE ACADEMY बहुत कम कीमत पर, बहुत कम कीमत पर लगभग ग्यारह रुपये से हमारे कोर्स शुरू हो रहे हैं और ग्यारह रुपये बहुत कम कीमत होती है। अगर ग्यारह रुपये के कोर्स में आपको कुछ टेस्ट सीरीज मिल जाएं और 2199 में अगर आपको जीएस का पूरा का पूरा कोर्स मिल जाए, मैथमेटिक का पूरा सिलेबस कवर हो जाए, इंग्लिश का पूरा कोर्स कवर हो जाए, तो 2199 कोई बड़ी कीमत नहीं है मेरे बच्चों सपनों को साकार करने के। वरना अगर आप ऑफलाइन की बात करें तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली। तो फीस मिनिमम रखी गई, क्वालिटी मैक्सिमम रखी गई और जो कमिटमेंट है वो 100% रखा गया और इसी को ध्यान में रखकर हमारे कोर्स बने हैं। तो आप हमारे कोर्स को परचेज कर सकते हैं, कोर्स में फ्री वीडियोस को देख सकते हैं। इसके लिए आपको हमारी एप्लीकेशन पर जाना होगा। प्ले स्टोर पे जाइए, SNIPER DEFENCE ACADEMY के एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए और तुरंत फ्री वीडियो देखिए और कोर्स परचेज करिए। और अभी से ही, अभी से ही दिसंबर और जनवरी, दिसंबर 2024 और जनवरी 2025 में होने वाले जो एग्ज़ाम हैं, all India Sainik, UP Sainik school, RMS, इनकी तैयारी को बहुत अच्छी तरह से कीजिए। तो देर मत कीजिए दोस्तों, तुरंत फ़ोन उठाइए, सर्च करिए SNIPER DEFENCE ACADEMY और तुरंत कोर्स को परचेस कीजिए। अब किस तरह की चीज़ें हम आपको प्रोवाइड करते हैं उसके डेमो आप हमारे YOUTUBE पर भी देख सकते हैं। तो जैसे मैं DVSIR आपको एसएसटी का सेशन कराता हूं और आज हम क्लास सिक्स के लिए लेके आए हैं साइंटिफिक डिवाइसेस। अब साइंटिफिक डिवाइसेस जो आज का चैप्टर मेरा क्लास का है, सबसे पहले ये समझिए कि SCIENTIFIC DEVICE है क्या। देखो बच्चों, यहाँ पर इस थंबनेल में आपको एक चीज़ दिखाई दे रही है, SCIENTIFIC DEVICE. डिवाइस का मतलब है कोई ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो यूज़ किया जाता है ह्यूमन लेबर को कम करने के, यानी ह्यूमन लेबर को कम करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट, जो टेक्नोलॉजी यूज़ की जा रही है, जिस इक्विपमेंट के द्वारा यूज़ की जा रही है, उसे कहते हैं डिवाइस। अब डिवाइस तो पहले से थी, तो फिर एक और चीज़ आई SCIENTIFIC DEVICE, यानी उन चीज़ों के अंदर साइंस के बेसिक प्रिंसिपल को इंक्लूड किया गया और उनके बेसिस पर बनाई गई SCIENTIFIC डिवाइसेस, वे डिवाइसेस जो ह्यूमन लेबर को मिनिमाइज कर देती हैं या कम कर देती हैं। जैसे सपोज that computer आया, जैसे सपोज that speedometer आया, एनीमोमीटर आया, बैरोमीटर आया, सिस्मोग्राफ आया, स्फिग्नोमैनोमीटर आया, ये सारी की सारी SCIENTIFIC डिवाइसेस तो हैं ही हैं। और ये SCIENTIFIC DEVICE क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ये आती हैं आपके एग्ज़ाम में। एग्ज़ाम में जो जर्नल साइंस वाला सेक्शन होता है, यानी साइंस का वो पार्ट जो आज हम अपने डेली बेस में यूज़ कर रहे हैं। भाई अगर मैं आपसे पूछ लूँ बच्चों कि आपकी बॉडी का या ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है, तो आप कहेंगे सर 98.6 फ़ारेनहाइट होता है। अरे भाई 98.6 फ़ारेनहाइट जो होता है ये तुमको पता कैसे चला? तो पता कैसे चला? क्योंकि सर हमने अपना बॉडी का टेम्परेचर मेज़र करा, बॉडी का टेम्परेचर हमने नाप लिया। अरे भाई नापा किससे? नापा किससे? तो नापा आपने थर्मामीटर से। तो थर्मामीटर में साइंस भी तो लगा हुआ है। थर्मामीटर क्या हो गई? SCIENTIFIC DEVICE का एग्जाम्पल। ऐसी ही चीज़ें हमें आज पढ़नी है। तो मुझे लगता है कि आज का टॉपिक ऐसा है जो आपने बहुत ज़्यादा देखा है, सुना है और यूज़ करा है। तो चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं बच्चों, बिना कुछ देर किए। देखिए बहुत सिंपल सी बात है, क्योंकि जब हम कोई चीज़ पढ़ रहे हैं तो उसका एक बेसिक तो हमें पता ही होना चाहिए। जैसे देखिए, what is scientific device? Scientific device है क्या? जैसे एक कॉमन लैंग्वेज में मैंने आपको बताया, अब एक बार किताब या बुक की लैंग्वेज भी आपको मैं बता दूं। तो देखिए, ए टूल और पीस ऑफ इक्विपमेंट, एक टूल या पीस ऑफ इक्विपमेंट है जो यूज़ किया जाता है किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए। किसके लिए यूज़ किया जाता है? किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए। A scientific instrument is a device और tool use for scientific purpose. ठीक है बच्चों, तो ये वाली बात हो गई। ये होती है SCIENTIFIC DEVICE. अब सर आपने डेफिनेशन तो बता दी, हमें डेफिनेशन समझ में भी आ गई, लेकिन सर हमें पता कैसे चलेगा कि आप क्या बताना चाह रहे हैं? अरे प्यारे बच्चों, वही चीज़ तो मैं बताने तुमको आया हूँ।
देखिए अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले देखिए जैसे एक चीज़ बताई हुई है इसके अंदर आपको, अक्यूमुलेटर। अक्यूमुलेटर की अगर हम बात करें तो ये क्या होती है? देखिए अक्यूमुलेटर क्या होता है बच्चों, भाई अक्यूमुलेटर क्या होता है, सबसे पहले आप उसकी एक बार इमेज देखिए। ये है अक्यूमुलेटर, क्योंकि जब तक आपके सामने इमेज नहीं आएगी तब तक आपको कैसे पता चलेगा। अब अक्यूमुलेटर क्या होता है, ठीक है, अक्यूमुलेटर क्या होता है, इसका यूज मैं आपको बता दूं, use to store electrical energy, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को जो स्टोर करने के लिए, जमा करने के लिए जिस इक्विपमेंट का हम यूज़ करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, अक्यूमुलेटर। और ये होता कैसा है, तो देखिए ये इस तरह से होता है। ये ब्लैडर एक्यूमुलेटर है और ये पिस्टन एक्यूमुलेटर है, दोनों के दोनों ही एक्यूमुलेटर हैं जो एनर्जी को स्टोर करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। क्लियर है? यहाँ पर आपको डायग्राम से बात समझ में आ रही होगी मेरे ख्याल से आपको बच्चों, क्योंकि साइंस विदाउट एक्सपेरिमेंट कोई बात नहीं, science with experience is very very important. ये बच्चों चलिए नेक्स्ट बात करें एनीमोमीटर की। देखो एनीमोमीटर क्या होता है, एनीमोमीटर क्या होता है बच्चों, it measure the force and velocity of the wind, यानी जो हवा होती है, हवा की वेलोसिटी और हवा का बल बताने के लिए, फोर्स और वेलोसिटी बताने के लिए जिसका यूज किया जाता है वो है आपका एनीमोमीटर। जय हिंद विराट, जय हिंद Virat, welcome to the Sniper Defence Academy. Virat, how's your interview preparation going on? I think your interview will be tomorrow or the day after tomorrow. All the best for your interview, Virat. Accumulator आपको दिखा, देखो ये रहा अक्यूमुलेटर, ये चीज होती है बच्चों, सॉरी एनीमोमीटर ये होता है, ये हवा की आपको क्या बता रहा है? वेलोसिटी और फोर्स के बारे में बता रहा है। ठीक है बात यहाँ तक। चलिए अगला क्वेश्चन बात करेंगे। अगला देखिए क्या है, अगला है ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर कैसा होता है बच्चों? ऑडियोमीटर ऐसा होता है, ठीक है, ऑडियोमीटर ऐसा होता है, it is use to measure the intensity of the sound. Sound की इंटेंसिटी, साउंड की जो तीव्रता है उसको बताने के लिए क्या यूज किया जाता है? ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर, ऑडियोमीटर देखो बच्चों ऐसा होता है, इसमें आपको दिख रहा है कि जो ऑडियो जो आप बोलते हैं उस ऑडियो का एक ग्राफिक के थ्रू बताया जा रहा है। ये है ऑडियोमीटर जो नॉइस कैंसिलेशन के अंदर भी यूज किया जाता है। समझ में आ रही है ना मेरी बात बच्चों? अगले पॉइंट की बात करें, बैरोग्राफ। तो देखो बैरोग्राफ आपको पता है कि सर बैरोग्राफ जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की रीडिंग होती है। तो रीडिंग होती कैसे है मेरे प्यारे बच्चों? तो बैरोग्राफ ये होता है। बैरोग्राफ क्या होता है? जो एटमॉस्फेयर होता है उस एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर होता है वो प्रेशर कितना पड़ता है, कैसे होता है, कैसे मेजर किया जाता है, यही सारी की सारी बातें बताता है हमें बैरोग्राफ। और बैरोग्राफ दिखता कैसा है? तो बैरोग्राफ ऐसा दिखता है जैसा मैं आपको बता रहा हूँ। समझ में आई मेरी बात बच्चों? एक एक इंस्ट्रूमेंट जो है SCIENTIFIC DEVICE का विद इमेज मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपके ज़्यादा से चीज़ें समझ में आ सकें और आपको पता चले कि कैसे चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट है बैरोमीटर। अभी क्या मैंने बताया, अभी क्या था बताया था, अभी मैंने बताया था आपको बैरोग्राफ, ये ग्राफ की फॉर्म में है, देखो ये ग्राफ की फॉर्म में है। अब मैं आपको बता रहा हूं बैरोमीटर। बैरोमीटर, बैरोमीटर ऐसा होता है कुछ घड़ी की तरह, घड़ी की तरह ही तो लग रहा है आपको, जैसे आप रीजनिंग में पढ़ते हैं ना, क्या पढ़ते हैं रीजनिंग में? वॉच पढ़ते हैं, वॉच यानी वॉच नहीं क्लॉक पढ़ते हैं, घड़ी, ठीक है। तो वैसे ही तो लग रही है, देखो घड़ी ही लग रही है, ठीक है। तो क्या है ये? बैरोमीटर। बैरोमीटर क्या काम करता है सर? बैरोमीटर बताता है वायुमंडलीय दबाव, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बताता है सर ये। तो अगर ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर बताता है तो बैरोग्राफ बताता है क्या? बैरोग्राफ बताता है सर रीडिंग। रीडिंग किसकी बताता है? रीडिंग बताता है एटमॉस्फेयर की। आई मेरी बात समझ में? चलो आगे की ओर देखें।
नेक्स्ट है आपका बाइनाकुलर्स। मैंने कहा बाइनाकुलर्स आपको तुरंत दिखाई दे गई दूरबीन। बाइनाकुलर्स दूर की चीजें देखने के लिए यूज किया जाता है बच्चों। देखते हैं ना जैसे आप भाई, जैसे अगर आप कोई दूर की चीज देख रहे हैं तो आप आंखों में लगा लेते हैं ना ऐसे बाइनाकुलर, तो वैसे ही ये होता है बाइनाकुलर्स। ठीक है, तो बाइनाकुलर क्या यूज होता है? Use to view distant object. अगर हम ARMY में हैं और हम किसी पहाड़ी पर हैं तो दूर से अगर हमें कोई दिखाई देता है तो हम बाइनाकुलर का यूज़ करके देख लेते हैं कि कौन दूर से दिखाई दे रहा है। समझ में आई मेरी बात? बाइनाकुलर्स आपको दिख रहे हैं, कुछ बच्चे भी यूज़ करते हैं बाइनाकुलर्स का। नेक्स्ट बात करें तो अगला आता है कैलोरीमीटर। भाई बच्चों कैलोरीमीटर क्या होता है? कैलोरी से एक बात ध्यान रखो, कैलोरी का मतलब है आपका जो कैलोरी, कैलोरी क्या होती है? जब आप खाना खाते हैं तो खाना खाते हैं तो बॉडी में एनर्जी मिलती है, एनर्जी यानी कि कैलोरी मिलती है। तो कैलोरी को, कैलोरी को जो उसकी क्वांटिटी होती है उसे कैसे चेक करा जाता है? तो ये क्या बता रहा है? क्वांटिटी ऑफ हीट, हीट यानी कि जो ऊष्मा, ठीक है। आरवीसी कैंट, जय Hind, welcome to the sniper defence academy. तो कैलोरीमीटर क्या बताता है? Quantity of a heat. Sir दिखता कैसे है कैलोरीमीटर? तो मेरे प्यारे बच्चों कैलोरीमीटर ये रहा आपके सामने, कैलोरीमीटर ये बिल्कुल आपके सामने है और इसी के through quantity of the heat को मेजर किया जाता है। बताइए यहाँ तक बात समझ में आ रही है सबको? किसी को कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो, तुरंत हमसे संपर्क करें, क्योंकि हमारी ACADEMY में हम सब लोगों ने ये ठाना है कि हिंदुस्तान के हर बच्चे तक क्वालिटीफुल एजुकेशन को पहुंचाना है। अब हर बच्चे का सपना साकार होगा। उस बच्चे के सपने साकार करने के लिए किसी भी तरह की फाइनेंशियल प्रॉब्लम उसके आड़े नहीं आएगी। यही हमारी SNIPER DEFENCE ACADEMY का लक्ष्य है, सपना है और हमारी पूरी टीम इसी सपने को साकार करने के लगी हुई है कि बच्चों को ऐसा क्वालिटीफुल एजुकेशन देना है, बच्चों को इतनी अच्छी तरह से समझानी है चीज़ें कि एक बार हमसे वो जुड़ गया तो बस उसका सिलेक्शन ही होगा, वो कहीं भी भटकेगा नहीं। एकमात्र स्थान, only one place where you can get a selection ticket, that is sniper defence academy. तो कैलोरीमीटर क्लियर हुआ बच्चों आपको? चलिए नेक्स्ट की बात करें, विराट कह रहे हैं yes sir, okay Virat. Next देखो कार्डियोग्राम।
कार्डियोग्राम क्या होता है? पहले कार्डियोग्राम क्या होता है ये बाद में, पहले आपको दिखाते हैं होता क्या है, क्योंकि हम देखने से जितना सीख जाते हैं उतना हम सुनने से नहीं सीखते। कार्डियोग्राम ऐसा होता है। अब आपके दिमाग में तुरंत आ गया कि सर कार्डियोग्राम ये जो सर बनाया आपने, जो दिखाया है सर, ये तो हमने हॉस्पिटल में देखा है सर, ये तो हमने मूवी में देखा है। ये जो लाइनें होती हैं ना सर, ये हार्ट बीट के बारे में बताती हैं। हाँ भाई बिल्कुल सही, बिल्कुल यही मैं बताने वाला हूँ कि कार्डियोग्राम जो है यूज़ होता है हार्ट बीट के लिए। कहते हैं ना जैसे कभी आप लोग कि अगर सीधी लाइन खिंच जाए तो सीधी लाइन का मतलब होता है डेड। तो लाइफ में अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, उतार चढ़ाव का आना ही लाइफ है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, तो अब ये जो कार्डियोग्राम है ये मैं आपको समझा देता हूँ। एक तो आपने लिया ही है, तो cardiogram detects the electrical activity and the rhythm of the heart over a period of time. ठीक है, आगे ईसीजी की फुल फॉर्म आ गई। फुल फॉर्म क्या है प्यारे बच्चों? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। जैसे पेपर में आ जाता है कि ईसीजी टेस्ट, ईसीजी टेस्ट किससे रिलेटेड है, तो आपको तुरंत पता होना चाहिए कि ईसीजी टेस्ट किससे रिलेटेड है, हार्ट से। और हार्ट की अगर मैं बात करूं तो हार्ट में आप ध्यान रखिए, ह्यूमन हार्ट, मानव का जो हृदय है वो एक मिनट में कितनी बार धड़कता है बच्चों? 72 times. Human heart beat 72 times in a minute. अरे बच्चे का कितने बार धड़कता है बच्चों? जो छोटे बच्चे होते हैं न्यू बॉर्न बेबीज, उनकी हार्ट बीट ज़्यादा होती है, तो उनका जो हार्ट बीट होता है, जो चाइल्ड होते हैं, चाइल्ड का अगर मैं बात करूं तो चाइल्ड का जो हार्ट होता है, चाइल्ड का हार्ट बीट करता है 150 टाइम, 150 टाइम्स। बच्चे का कितनी बार धड़कता है बच्चों? बच्चे का धड़कता है 150 बार। एक मिनट में 150 बार धड़कता है। तो मुझे बताओ जरा मैथमेटिक के धुरंधर हो, 24 घंटे में कितनी बार धड़केगा? चलिए आपके लिए मैथमेटिक का क्वेश्चन मैंने एक दे दिया। अगर एक चाइल्ड है, उसका हार्ट एक मिनट में, एक मिनट में 150 टाइम बीट्स करता है, एक मिनट में 50 बार धड़कता, 150 बार धड़कता है, तो वो पूरे के पूरे 24 आवर्स में कितनी बार धड़केगा? विराट कह रहे हैं 150 एमपीएस। मैंने पूछा है विराट टोटल कितनी बार धड़केगा, हाउ मेनी टाइम्स? ये तो एक मिनट में हो गया 150 टाइम। मैंने पूछा है 24 आवर्स में कितनी बार धड़केगा? थ्री सिक्सटी, थर्टी सिक्स थाउजेंड बार। ओके, कैलकुलेशन एक बार और चेक करो बच्चों, कैलकुलेशन एक बार और चेक करो, इतना भी आसान नहीं है। दिल का मामला है, दिमाग लगाना पड़ेगा। दिल का मामला है, दिमाग लगाना पड़ेगा। तभी तो कहते हैं कि चाहे जैसे भी हैं लेकिन फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। एक बार कोशिश करके देखो, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है बच्चों, और लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, इसीलिए लहरों से मत डरिए, सामना करिए, फेस करिए सिचुएशन का, क्योंकि सीधी लाइन का मतलब भी जीवन नहीं होता। टेढ़ी मेढ़ी लाइन उतार चढ़ाव का नाम ही लाइफ है। आगे बात करेंगे, देखिए डायनामो। डायनामो पढ़ा तो बहुत होगा, बहुत से टीचर्स ने आपको पढ़ाया होगा YOUTUBE पर, लेकिन डायनामो की इमेज भी आपको पता होना जरूरी है। तो डायनामो क्या करता है? It converts mechanical energy to electrical energy. जो मशीन के अंदर मैकेनिकल यानी जो मैकेनिकल एनर्जी है उसको वो क्या करता है, वो करता है आपका इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग। तो डायनामो कुछ ऐसा होता है बच्चों, डायनामो कुछ ऐसा होता है, ये जो मैंने इमेज आपको बताई है, ठीक है। क्या करता है? मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। इसमें कन्वर्ट करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट बात करें फैदोमीटर। फैदोमीटर, फैदोमीटर क्या होता है? जमीन की गहराई के लिए यूज होता है। Fathometer it is device use to measure ocean depth. जब आप समुद्र में जाते हैं, समुद्र की डेप्थ में जाते हैं, समुद्र में गोता मारते हैं, बार बार गोता मारते हैं, तो वहां पर आपको कितना नीचे चले गए, कितनी डेप्थ में है, ये बताता है आपको फैदोमीटर। फैदोमीटर क्या बताता है आपको? Measure the depth of the ocean, यानी समुद्र में आप कितनी गहराई में हैं ये आपको बताता है। ये बच्चों विराट का जवाब आया है कि सर थ्री लाख सिक्सटी हज़ार, तीन लाख साठ हज़ार। ओके, तो फैदोमीटर समझ में आ गया। अगर आपसे पूछ ले एग्जाम में कि फैदम, फैदम किसकी यूनिट है, फैदम किसकी यूनिट है भाई? फैदम यूनिट है आपकी ओशन डेप्थ की, समुद्र की गहराई की वो यूनिट है। नेक्स्ट बात करें गैल्वेनोमीटर। गैल्वेनोमीटर क्या होता है बच्चों? गैल्वेनोमीटर क्या होता है? ये इलेक्ट्रिक करंट।
Electric current of low magnitude, electric current of low magnitude को ये मेजर करता है, ठीक है। और ये कुछ दिखने में ऐसा होता है, क्योंकि जब आपके सामने एक इमेज आ जाती है ना, तो बच्चों तुम्हारे दिमाग के अंदर चीज़ें जल्दी से स्टोर हो जाती है, ठीक है। इसीलिए आपको detail with image with presentation class provide कराई जा रही है DVSIR के द्वारा, that's me. चलिए आगे की बात करेंगे बच्चों। आगे की अगर हम बात करें तो ग्रामोफोन, भाई जब पहले का ज़माना था, आजकल तो मोबाइल का ज़माना आ गया है और मोबाइल में एयरफोन आ गए, एयरबड आ गए हैं, लोग अपने कान में लगाते हैं, अपना काम करते रहते हैं, यानी म्यूज़िक का म्यूज़िक हो जाता है और भैया काम का काम हो जाता है। लेकिन पहले ज़माने में लोग संगीत जो सुनते थे बड़ी शिद्दत के साथ सुनते, दिल लगा के सुनते थे, यानी ध्यान पूरा गानों पे ही होता था, फोकस के साथ। तो ग्रामोफोन होते थे। ग्रामोफोन क्या होते थे? Use to reproduce recorded sound. जो साउंड होता था उस साउंड को रिकॉर्ड कर लिया जाता था और रिकॉर्ड करके इस पर रखा जाता था और इसे ऐसे प्रेस करते थे और फिर वो बजना शुरू हो जाता। पुराने पुराने ग्रामोफोन, ठीक है। जैसे कैसेट समझते हो ना, कैसेट, जैसे पहले वीडियो कैसेट आती थी तो वीडियो कैसेट के अंदर रिकॉर्ड होता था, कैसेट को लगाया जाता था, फिर वो चलती थी। ऐसी ही जो थी टेप रिकॉर्डर भी थे। तो ये ग्रामोफोन क्या है, एक आपका जो भी साउंड होगा उसको स्टोर कर दिया जाता था और फिर उसे लगाया जाता था ग्राम की तरह, और ये फ़ोन की तरह आपको साउंड देता था, इसे कहते थे ग्रामोफोन। ये बच्चों नेक्स्ट है हाइग्रोमीटर। देखो भाई हाइग्रोमीटर क्या होता है, हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी मेजर करता है। हाइग्रोमीटर क्या कह रहा है, ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी और amount of water vapour in the air. Water vapour जो आपका जलवाष्प है, वाटर वेप्योर का मतलब जो सूर्य की उपस्थिति में सन की एनर्जी से जो वाटर, जो पानी भाप बनकर आसमान में इकट्ठा हो जाता है उसे कहते हैं water vapour. Water vapour it means a gas form of water vapour in the air. Water vapour, humidity, और ये क्या बताता है, इसको मेजर करने के लिए हाइग्रोमीटर। हाइग्रो, जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है ना, जब वाटर वेप्योर ज़्यादा होती है तो ही तो बारिश होती है। कहते हैं ना जितनी गर्मी पड़ेगी उतनी तेज बारिश होगी, तो जितनी गर्मी पड़ेगी उतनी ही बारिश होगी, यानी कि गर्मी तो तब पड़ेगी जब सूरज निकलेगा।
सूरज निकलेगा। और सूरज कब निकलता है? सूरज निकलता है ज़्यादातर सर्दियों में, सॉरी गर्मियों में निकलता है, इसीलिए तो गर्मी ज़्यादा पड़ती है और बारिश भी होती है। सर्दी में निकलता नहीं, इसलिए सर्दी में बारिश कम होती है। लेकिन सर्दी में बारिश होती है, क्यों होती है? क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से, पश्चिमी विक्षोभ की वजह से। ये बच्चों जिस पर क्वेश्चन भी आया था। नेक्स्ट है लैक्टोमीटर। देखो लैक्टोमीटर क्या होता है भाई, ये बहुत बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, बहुत रिपीट होता है क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा। तो lactometer check the purity of the milk, दूध की, दूध की शुद्धता, दूध की शुद्धता जानने के लिए यूज किया जाता है प्योरिटी ऑफ मिल्क के लिए लैक्टोमीटर। दिखता कैसे है लैक्टोमीटर, तो दिखाएंगे ना, ये देखिए लैक्टोमीटर, ये रहा लैक्टोमीटर। दूध को जब डेयरी पे लाया जाता है तो चेक करते हैं डेयरी वाले में कि कितनी प्योरिटी है, कितना उसमें पानी है या कितना उसमें न्यूट्रिएंट है, वो सब चेक करा जाता है। और इसीलिए तो कहते हैं कि 100% शुद्धता वाला दूध जो होता है वो आजकल मिलता नहीं, क्योंकि मिलावटी सब हो जाता है। भाई जैसे अगर आप पैकेट वाला दूध भी ले रहे हैं तो मिलावट तो उसमें भी होगी, ठीक है। तो प्योर दूध तो वही है, अगर आपके यहाँ पर गाय भैंस है और आप उसका ही दूध आपको मिल रहा है तो आप सौभाग्यशाली हैं, हिंदुस्तान में आप बहुत ज़्यादा वैल्यूबल हैं कि आपको प्योर चीज़ें मिल रही हैं, क्योंकि सबको मिलावटी चीज़ें मिल रही हैं आजकल बच्चों। तो लैक्टोमीटर दिखा आपको, प्योरिटी ऑफ the milk की बात हुई। चलो भाई आगे की ओर चलेंगे, आगे की ओर चलेंगे। बोलोमीटर, कौन सा मीटर? बोलोमीटर। क्या करता है ये? थर्मल रेडिएशन, थर्मल रेडिएशन की बात करता है बोलोमीटर। कुछ इस तरह की ये डिवाइस होती है जो किसके बारे में बात कर रही है? बोलोमीटर के बारे में। ठीक है बच्चों, समझ में आई आपको बात? बोलोमीटर याद रहेगी। बोलोमीटर क्या बता रही है? बोलोमीटर बता रहा है आपको इसके बारे में, ये बता रहा है आपको रेडिएशन के बारे में। ओके, समझ में आई मेरी बात? चलो आगे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है कैलिपर्स। कैलिपर्स क्या करता है पहले तो ये समझो। A device measuring the diameter inside, diameter inside and outside cylindrical object. इस तरह से कारपेंटर, इंजीनियर्स लोग इसका यूज करते हैं। कैलिपर्स इस तरह का होता है इंस्ट्रूमेंट, यानी समझ में आ रही है मेरी बात आपको? ध्यान से देखो, क्लियर है बात? इंस्ट्रूमेंट से बहुत जल्दी क्लियर हो।
अगला देखो, अगला है कैथियोमीटर। कैथियोमीटर क्या कहता है बच्चों? कैथियोमीटर क्या कहता है? Height, height and level measuring device in scientific experiment, height and level measuring device in scientific experiment. ठीक है, तो कुछ इस तरह से ये होता है। आप देखिए इसका जो बात है, ये तो हाइट और लेवल बताता है किसकी, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट की। जो भी आप साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट करते हैं की हाइट और उसके लेवल के बारे में बताता है कैथियोमीटर। और कैथियोमीटर कुछ कैसे दिख रहा है, कुछ इस तरह से वो दिख रहा है। समझ रहे हैं मेरी बात को बच्चों? चलो आगे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है कैस्कोग्राफ। कैस्कोग्राफ क्या होता है? अच्छा बच्चों, इससे पहले मैं तुम्हें कैस्कोग्राफ के बारे में बताऊं, मुझे फटाफट से कमेंट सेक्शन में ये बता दो कि ये जो कैस्कोग्राफ है, कैस्कोग्राफ जो है इसे किसने बनाया था? चलिए बताइए फटाफट, कैस्कोग्राफ किसने बताया था ये मुझे बता दो फटाफट से तुरंत, और फिर मैं बताता हूँ कैस्कोग्राफ क्या होता है। तो देखो कैस्कोग्राफ क्या है, a tool showing the growth. Growth किसकी बता रहा है? ट्री एंड प्लांट्स, पेड़ और पौधों की ग्रोथ के बारे में जो बताए इसे क्या कहते हैं? कैस्कोग्राफ। तो देखो क्या है ये, ये है एक पोटेड प्लांट का वेट, पल्पी, पॉइंटर, स्टैंड। ये एक इंस्ट्रूमेंट है। क्या है ये? एक इंस्ट्रूमेंट है। और इस इंस्ट्रूमेंट की अगर बात करें तो ये बनाया था जगदीश चंद्र बोस ने। ये बनाया था जगदीश चंद्र बोस ने ये बनाया था। क्या बनाया था? ये बनाया था कैस्कोग्राफ। कैस्कोग्राफ किसने बनाया? जेसी बोस, जगदीश चंद्र बोस ने बनाया था कैस्कोग्राफ। नेक्स्ट बात करें कंपास। तो कंपास देखो क्या है, कंपास आपको देखते ही पता चल रहा है। क्या पता चल रहा है? देखते ही पता चल रहा है। कंपास क्या है? तो कंपास है बच्चों एक ऐसी डिवाइस जिससे आपको क्या पता चलेगी, determine the direction north to south at a place. North और साउथ डायरेक्शन बताने के लिए, यानी कि नॉर्थ ऊपर की ओर, साउथ नीचे की ओर, तो नॉर्थ टू साउथ डायरेक्शन बताने के लिए कंपास का यूज़ करते हैं। अगर कहीं आप फंस जाएं, आपको पता ना चले कि कौन सी डायरेक्शन में जाना है, तो आप कंपास का यूज़ करिए। किसका यूज़ करिए? कंपास का आपको यूज़ करना है। ठीक है बच्चों, समझ में आई यहाँ तक बात आपको?
आगे बात करेंगे एक और इंस्ट्रूमेंट की, कार्बोरेटर। कार्बोरेटर कहते हैं ना, कार्बोरेटर में कचरा आ गया है, मेरी गाड़ी नहीं चल रही है, तो भाई कार्बोरेटर है क्या, तो हम बताएंगे ना क्या है, कि हम आपको साइंस का सेक्शन बता रहे हैं। देखो carburettor, it is a tool used in internal combustion engine. Combustion क्या होता है? कंबक्शन क्या होता है? आपने गाड़ी के अंदर पेट्रोल डाला, गाड़ी के अंदर आपने पेट्रोल पंप से पेट्रोल फिल कराया, तो वो पेट्रोल एनर्जी कैसे देगा, वो क्या रिएक्शन करेगा, क्या एक्शन करेगा, उसका जो चेंजेस आ रहा है, केमिकल जो चेंजेस हो रहा है, उसे हम कह रहे हैं सिंपल लैंग्वेज में combustion. Combustion in engine. Suppose मैं, मैंने खाना खाया, खाना खाया तो मेरे पेट में गया, पेट में गया तो उसे अलग-अलग पार्ट में तोड़ा, उससे एनर्जी बनी, एनर्जी बनी तो मैं काम करने लगा ना। ऐसे ही गाड़ी के अंदर जो भी केमिकल चेंजेस होते हैं फ्यूल फिल करने के बाद, उसे एक मशीन की लैंग्वेज में हम कह देते हैं कंबक्शन। ठीक है बच्चों, समझ में आई बात आपको? तो चलिए आज की क्लास को यहीं पे रखेंगे, अगली क्लास में फिर आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक आप SNIPER DEFENCE ACADEMY से जुड़ते रहिए और हमसे इसी तरह नई नई चीज़ें सीखते रहिए। तो आज की क्लास को ओवर करेंगे बच्चों। Thank you very much. जय हिंद।